आज हम लोग बात करने वाले हैं BA part 1 history honours का पेपर 1। पेपर 1 का ये चैप्टर 11 है। चैप्टर 11 बहुत अच्छा से हम लोग पढ़ लिया। अगर आपने नहीं देखा है तो इसका लिंक इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया, वहाँ देख सकते हैं। इसी चैनल प्ले लिस्ट में बना हुआ होगा, वहाँ से भी देख सकते हैं। अब हम इसका objective question देखेंगे और objective question का ये भाग 2 नहीं है, ये भाग 1 है। इसके बाद हमें लगता है एक और objective question का वीडियो आएगा, उसके बाद इसका सभी objective question खत्म हो जाएगा। तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं। और देखिए बहुत सारे बच्चों का सवाल था कि पेपर 2 कब स्टार्ट होगा, तो ये चैप्टर 11 है ही। पेपर 2 कब स्टार्ट होगा, चैप्टर 11 है ही। और लगता है 12 और 13, दो और लगभग दो को चैप्टर होगा। उसके बाद ये चैप्टर एक, ये, अम, पेपर 1 खत्म हो जाएगा, उसके बाद हम लोग पेपर 2 चालू कर देंगे। चलिए हम लोग शुरू करते हैं और इसको ध्यान से आपको objective question को देखना होगा, क्योंकि ये जरूरी नहीं है कि यही वाला क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा। ये पैटर्न यही रहता है, मतलब पूछा यहीं से जाएगा, आ, इसी टॉपिक से, तो वो कैसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्योंकि हर साल एक ही तो क्वेश्चन पूछा नहीं जाता है, हर साल अलग अलग क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो इसको आपको विस्तार से समझना होता है और पढ़ना होता है। चलिए क्वेश्चन है, किस ग्रंथ में नागसेन और मिनांडर के बीच बातचीत का वर्णन है? ये कौन सा ग्रंथ है? त्रिपिटक, मालविका अग्निमित्रम, मिलिंद पन्हो या भगवती सूत्र। तो मिलिंद पन्हो में दोनों की बातचीत का वर्णन किया गया है। अब नागसेन कौन था? ये नागसेन जो था वो बौद्ध धर्म का, उम, था, ये बौद्ध धर्म का जानने वाला था नागसेन। इसी ने बौद्ध धर्म को, आ, ये, और मिनांडर जो था कौन था? ये इंडो ग्रीक शासक था, ध्यान रखिएगा इंडो ग्रीक। जब ये भारत में शासन करने आया इंडो ग्रीक शासक मिनांडर, तब यहाँ के बौद्ध धर्म से बहुत प्रभावित हुआ और नागसेन से बौद्ध धर्म के बारे में सब कुछ बातचीत किया, पूछा, और बौद्ध धर्म इसने क्या कर लिया, मिनांडर ने ग्रहण कर लिया। उसी को एक किताब में रचना किया गया जिसका नाम रखा गया है मिलिंद पन्हो। तो आपसे पूछा जा सकता है कि मिनांडर जो था वो कहाँ का शासक था, तो ये इंडो ग्रीक शासक था, ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, इंडो ग्रीक ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? तो इंडो ग्रीक शासक मिनांडर, मिनांडर से पहले डेमेट्रियस था, ध्यान रखिएगा डेमेट्रियस, डेमेट्रियस था। तो डेमेट्रियस ने अपनी राजधानी जो कहाँ बनाई थी? साकल, कश्मीर, पाटलिपुत्र या मथुरा। तो ये अपना राजधानी साकल बनाए थे, जिसको आधुनिक अभी के नाम से, अभी जो नाम है उसका सियालकोट के नाम से जाना जाता है, ध्यान रखिएगा सियालकोट, सियालकोट के नाम से जाना जाता है अभी। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, शक वंश की कितनी शाखाएं भारत में आई थी? 4, 5, 6 या इनमें से कोई नहीं थी। 5 शाखाएं कुल भारत में आई थी। और ये कहाँ कहाँ बसे थे भारत के अलग अलग हिस्सों में, ये कमेंट, कमेंट में आपको लिखकर जरूर बताना है, क्योंकि हम जो इसको बहुत विस्तार से पढ़ाएं और बताए भी हैं कि कौन सी शाखाएं कहाँ कहाँ बसी थी। तो आपको कमेंट में लिखकर, और अगर आपने टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन किया है तो उसमें मैप बनाकर आप जरूर भेजिएगा। मैप बनाकर, ऐसे मैप को बनाकर और मैप बनाने के बाद में आपको उस पर दर्शा कर आपको भेजना है, ध्यान रखिएगा, दिखा कर कि कौन कौन तक्षशिला वाला, कंधार वाला, ये, ये सब दिखाना है आपको। ये सब दिखाकर और आपको, उम, भेजना है टेलीग्राम ग्रुप में, ध्यान रखिएगा। नहीं तो कमेंट में भी लिखकर आप बताइएगा कि पांचों शाखाएं कहाँ कहाँ आई थी।
चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है, भारतीय स्रोतों में शक वंश को किस नाम से बुलाया गया है? जैसे हम लोग अंग्रेजों को क्या कहते हैं, या सॉरी इंग्लैंड के लोगों को क्या कहते हैं? अंग्रेज कहते हैं। अमेरिका के लोगों को अमेरिकन कहते हैं। हमारे भारतीय, भारत के जो लोग होंगे, बाहर वाले लोग क्या कहते हैं? भारत के लोगों को भारतीय कहते हैं। ठीक वैसे ही भारतीय स्रोतों में शक वंश को हम लोग क्या कहते हैं? यवन कहते थे, सिथियन, ईरानी या डीन में से कोई नहीं। तो उनको सिथियन कहा जाता था, क्योंकि वो शक वंश जो थे वो सीरिया के, सीरिया से ही मान सकते हैं, क्योंकि सीरिया के उत्तर में रहते थे। ध्यान रखिए, सीरिया के उत्तर में रहते थे तो सीरिया से ही आए थे ये, इसीलिए इनको क्या कहा जाता था? सिथियन। जैसे अंग, अंग, इंग्लैंड के लोगों को अंग्रेज कहा जाता है, वैसे सीरिया के जो ये शक वंश आए थे इनको सिथियन कहा जाता था। भारतीय स्रोतों में सिथियन इनका नाम दिया गया है। आगे बढ़ते हैं, नहपान कहाँ का शासक था? तक्षशिला, मथुरा, नासिक या डीन में से कोई नहीं। तो नहपान जो था वो नासिक का शासक था, और ये नासिक का शासक था, और इसने आ, ये जो शक वंश का शासक, ध्यान रखिएगा, शक वंश का शासक था, और इसने किसी से लड़ाई भी किया था। नहपान जो था किसी से लड़ाई किससे किया था? गौतमी पुत्र सातकर्णी। गौतमी पुत्र सातकर्णी, गौतमी पुत्र सातकर्णी किस वंश का था? सातवाहन वंश, जिसको आंध्र सातवाहन वंश भी कहा जाता है। अब देखिए तो इससे कितना क्वेश्चन क्लियर हो गया, बहुत सारा क्वेश्चन क्लियर हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? अगला क्वेश्चन है कि जूनागढ़ का अभिलेख संस्कृत में किसने लिखवाया था? गौतमीपुत्र सातकर्णी, रुद्रदामन, पुष्यमित्र शुंग या डीन में से कोई नहीं। तो रुद्रदामन ने लिखवाया था, ध्यान रखिएगा। किसने लिखवाया था? रुद्रदामन ने। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, पहला वंश का मूल निवास स्थान कहाँ था? ईरान, यूनान, डी अफगानि, सॉरी सी अफगानिस्तान, डी में से कोई नहीं। पहला वंश का जो मूल निवास स्थान था, जैसे ये शक का जो मूल निवास स्थान था वो सीरिया था, तो ये पहला वंश का मुख्य मूल निवास स्थान कहाँ था? तो ये ईरान वाले क्षेत्र में रहते थे। पहलव कहाँ रहते थे? ईरान वाले क्षेत्र में। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या, शक वंश, शक संवत का प्रारंभ किसने किया था? नहपान, पुष्यमित्र शुंग, कनिष्क या डीन में से कोई नहीं। तो कनिष्क ने किया था। ये किस वंश का शासक था? कुषाण वंश का। कुषाण वंश का शासक था। कब किया था प्रारंभ? अठहत्तर ईस्वी में प्रारंभ किया था। ये राज्याभिषेक के समय अपना प्रारंभ किया था। आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, शक संवत का अंतिम महीना कौन सा होता है? चैत, पूस, फागुन या डीन में से कोई नहीं। तो फागुन इसका अंतिम महीना होता है। शक संवत का अंतिम महीना फागुन होता है, ध्यान रखिएगा। चलो आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, कुषाण वंश को पहले किस नाम से जाना जाता था? इंडो ग्रीक, यूची कबीला, नंद वंश या डीन में से कोई नहीं। तो यूची कबीला के नाम से इसको जाना जाता था कुषाणों को। तो हमें लगता है बहुत अच्छा समझ में आ गया होगा। इसमें कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेश्चन हो, आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मतलब समझ में आ गया होगा।